वल्कम बैक चूजागो लहौर जनाब आज मुखकर है पाकिस्तान के आज यौमे प्रिदाइश तरवाले से हम डिसकाशन दे करें समझने की जरूरत है और समझने के लिए अब जो भी लोग आते हैं कि आपको लगता है कि वो चीज उस तरह से आगे पास on हुई है या लोगों में समझने की जो अबादी नौजवानों पर मुश्क्रम है और मेरा तो यह तासर है यकीन के नौजवान जो है वो बड़े है उन में जोश और वलवला है वो पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहते हैं लेकिन उनमें शौर पैदा करना ये दो ऐसे हैसियत हैं जिनमें बहुत ज़्यादा शक्सियात को एहमियत देने की जरूरत है एक घर में तर्भियत माँ बाप चो दें दूसरा इसादसाए करा तो मा की गोद में बच्चा सीखता है तो सारी उमर दुबारा नहीं सीखता और अलामा इकबाल ने इस हवाले से जो अपनी वालदा को खिराज तहसीन पेश किया है उन्होंने मर्सिया लिखा है वालदा मर्हुमा की याद में और बड़े-बड़े मर्सिया लिखे गए उर्द किसमत हुआ घर मेरे अज़दाद का सरमाया इज़द हुआ तो वो इस बात का इतरास करते हैं कि जो कुछ भी मैंने पाया जो भी मैं बना वो अपनी मां की तर्वियत से था और उनको ये भी एहसास था अपनी जिंदगी में कि उन्होंने एक बहुत बड़ा मुकाम पालिय आप को वो और विया है अजुब सितारों का हमकिसमत अपने आपको उन्होंने समझा और इहींज देखिए कि उनके घर के जो इस्राद थे उनकी क्या है इस में वालिद घृ तुसी तौर पे और दुनिया भर में जो मुकाम पाया अकबाल ने वो किस तहाँ पाया उन्होंने अपनी माँ की वज़ा से तर्वियत की वज़ा से कहा और दूसरा जिस चक्स को उन्होंने बहुत बड़ा खिराज़े चैफिन पेश किया उनका उस्ताद था सेद मीर हसन सेद मीर हसन ने उनको मदरसे में कुरान हिफ्सकर से देखा उनके वालत के पास जाके उनसे कहा कि ठीक है ये बड़ी अच्छी बात है कि आपने उनको बच्पन में कुरान की तालीम के लिए भेजा है मदरसे में लेकिन आप मुझे इजाज़त दे इसकी तालीम यहां से मैं अपने जमे ले लूँ फिर वो उनों ने अजाज़त जब दी तो उनों ने फिर उनको वहां डाखिल किया स्कूल में भी ठीक है तालीम कुरान की उनों ने हासल की बच्पन ही जिर जैसे ने बिताया कि कोई ऐसा लफ नहीं है उनके कलाम में जो कुरान से बाहर हो और इश्क रसूल से तो वो सर्शार है बिल्कुर और मैं समझती हूँ दो चीजें उनोंने अपने कलाम में जिनको एहमियत दी है वो एक तो है खुदी और दूसरा इश्क तो ये दोनों चीजें अगर बच्चे हमारे समझ ले और बच्पन में अब देखिए अब तो स्कूल जो भी जाता है पहली चीज़ जो बच्चे सीखते हैं लब पे आती है दूआ के तब लेकिन क्या उनको पता है कि ये एकवार ने लिखा है और क्यों लिखा है और इसका मफूम क्या है लब पे आती है दूआ क्या है पहले समझाना है कि इसका लब पे आती है ये तीन लफज है मैं जब चोटी सी होती थी मुझे तो पता ही नहीं था होता और अब भी मैं देखती हूं यह चोटी सी बात अगर माँ घर में सिखा तो फिर इसके बारे में के शमा की तरह रोशन हो जिन्दगी और शमा की तरह रोशन होने का यह मतलब है के जो अंधेरा एक है जहालत का आपके जहन पे वो छट जाए और रोशनी पैदा हो और दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए हर जगा मेरे चमकनिस उजाला हो जाए और अगर आप पा लेते हैं इल्म की ये शमा तो आप जितना भी उसको बखेरेंगे ये एक ऐसा जेवर है जो बढ़ता ही जाए कम नहीं होगा और उसके उपर फिर अमल करना क्योंकि एकबाल का सबसे बड़ा तो पैगाम ही ये है कि अमल से जिंदगी बनती है जननत भी जहनम भी ये खाकी अपनी फितरत में नूरी है ना नारी है और अभी इनोंने ये पड़ा खुदी का सिर नहां जो एक उसका शेर है जिसको मैं समझती हूँ खुसी तवज्जों देने की जरूरत है वो शायद लंबी नजम है ये मालो दौलत दुनिया ये रिष्टाव पैबन बुताने वहमो गुमा ला इलहा इल्ला अब क्या सूरत है हमारे ये शेर कोई पड़े और समझे हम आते भी खाली हाथ और जाते भी खा कितनी दल्चस्पी आप देखती है आजकर के बच्चों में आपकी कैसी है अगर उनको कोई शौर पैदा करने के लिए तर्बियत दे तो यकीन बड़े शौक से सिखते हैं और मैं समझती हूँ इस वक्त हमें सबसे बड़ी जरूरत ही ये है कि जो अलामा ने कहा और जो हम स पैका मकरूज है कि बचा क्या है जैसे अभी का कि हम फरंगी चीजों पर अपना इनिसार रखते हैं हम अपने आप पर जैसे अलामा ने फरमाया अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिन्दगी तो अगर मेरा नहीं बनता तो अपना तो बन और बच्चों के लिए मजा पाईया भी और उनको आसानी से समझाने वाली बाते करते हैं तो तेरे सोफे है अफरंगी तिरे काली है इए एरहनी लहू मुझको रुळाती है जवानों की तानासानी और यही अनोंने फिर जरा अगर दौा करते हैं तो कहते हैं अई मौला तू आ beim आप मेरी चारह साजी क मेरी दानिश है अफरंगी, मेरा इमा है अफरंगी, मेरा इमा है जुनारी, देखिए वो गईव इंगलिस्तान, क्या कुछ उन्होंने तालीम हासिल की और कदरो मंजलत भी वहां पाई, लेकिन वापस यहीं आए, एक टॉनिप पॉइंट और आना जो था ना, वो उनोंने ये पाली बात के सबसे ज्यादा जो हमारे लिए एहम बात है, वो अपना इमान है, और उनका एक रुबाई है, मैं समझ क्यों, सारा उनका जो कलाम है, उसका टीप का जो नचोड़ है, वो ये है, वो कहते है, वो दाना ए सुबल, खत्म रुर्सुल, मौला ए कुल जिसने, वो बारे राख को बख्षा, परोग वादी ए सीना, निगाह इश्क मस्ती में, वो ही अवन, वो ही आखर, वो ही कुरा, वो ही फुर्का, वो ही यसी, वो ही ताह, अगर आप ये बच्चों को भी समझाएं, समझ जाते हैं, मैंने तो ये देखा है, लेकिन ये निसाब में चीज को क्या का दे के जाते हैं, एक तो वो जैसे इन्होंने का कि सर्मायादारी के दोर के बारे में जो कहते हैं, जो कभी नहीं कुछे हैं, गया दोर सर्मायादारी गया, तमाशा दिखा कर मदारी गया, और इन्शालला ऐसा ही हो, जाएगा इन्शालला, और फिर कहते हैं, बु तो इश्क के उपर उनका इतना ज्यादा एहमियत देते हैं मैंने जैसे चुरू में अर्ज की खुदी और इश्क तो एक उनका शेर है तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ तो अपने जिंदगी में ही बहुत लोग उनसे हासल करने आते थे कुछ ना कुछ मालूमात तो बैठ उसे मिस्रे पर गौर नहीं किया मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ इश्की तो इंतहा होती ने और इश्क का मतलब क्या है पैशन आप जो भी करें उसमें आपने एक पैशन अपनाना है कोई काम दुनिया में आप सर अंजाम नहीं दे सकते अच्छा जब तक आप में व जवदर ठीक होगा अजनाब हम डिसकाशन करें और बाल के हावाले से उनके फलस्फे के हावाले से निके नजरिये के हावाले से हमार साथ सेंगर भी मौझूदे हैं अब क्या सून आपको कॉन तर खिलाम प्रिश करूँगा दिल सोज से खाली है निगे फाक में जब तन्य दिल सोज से खाली है दिल सोज से खाली है निगह पाक नहीं है दिल सोज से खाली है निगह पाक नहीं है फिर इस में अजब क्या के तु बेबाग नहीं है दिल सोज से खाली है क्या सूफियम उल्ला को खबर मेरे जुनू की क्या सूफियम उल्ला को खबर मेरे जुनू की उनका सरदामन भी उनका सरदामन भी अभी चाक नहीं है दिल सोज से खाली है आलम है फक्त मुमिने जाबाज की मिराज आलम है फक्त मुमिने जाबाज की मिराज मुमिन नहीं जो साहिबे मुमिन नहीं जो साहिबे लौलाज नहीं है दिल सोज से खाली है है जौके तजली भी है जौके तजली भी इसी खाक में बिल्हा गाफिल तू निरा साहिबे गाफिल तू निरा साहिबे इद्रात नहीं है दिल सोज से खाली है जाबदस बहुत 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 जब जैबदस आब बेक की तर बढ़ने लगे हैं मैं चाहूंगी छोड़े-छोड़े मेशेज हम दोनों मेहमारों से लें, मैंदम क्या मेशेज देना चाहिए। इतनी सारी इकवालने बातें की जो हम अगर थोड़े-छोड़े करके भी समझाएं लोगों को बहुत फरक पड़ जाए। लेकिन जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो इनका शेर जो है एक सबक लोगों के लिए अफराद के हाथों में हैं अक्वाम की तक्दीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकदर का सितारा। और इसमें मैं ये वहास तोर पे इसकी तरफ तवज़ दिलाती हूँ कि शायर से ना रदीफ काफिय को आपस में मिलाना तो अगर कहते ना मर्द, मिल्लत, मुकदर, सितारा तो कितनी बारी शायरी बेहतर होती लेकिन उन्होंने अंदन लफ्स इस्तमाल की है फर्द है मिल्ल की तकदीर जो है वो हमने बनानी है और अपना हिस्सा डाले उसमें तो इन्शालला हम दुनिया की सबसे तरफियास का कौमों में शामिल हो जाएं पर देख़े आलमा अकबाल ने जिस जिन्दगी का तारुफ हम से करवाया है जबतक हम उस जिन्दगी को अफ्टियार नहीं करें najwię 21 था intake अर वाना जेंट्गी हमारा रहेगा और इसी तरह ही हम डेस्ट्रीव रहेंगे इसका मेरे खियाल में एक ही तरीका है और वह यह है कि एकवाल की शायरी जैसे आपने बहुत कमाल किया, बहुत अच्छा किया, कि ये दो चीजे हमें सुनवाईं, तो तहतो लफ्स में भी और तरन्नम में भी, एकवाल की शायरी जितना ज्यादा हम लोगों तक पहुँचाएंगे, उतना ये ज्यादा मुम्किन होगा, क्योंकि श वह समझढ आयँ कि ये आप पहति से असर करते हैं, यह रहासो से जाए ही जानता है, … आपने हमारे लिए वक्त निकाला तैंक यू सो मिच रमीज आपका भी बहुत शुक्त है जनाब हम ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हमें और भी महमाने जो जोइन करेंगे आज हम मुफक्कर पाकिस्तान इन्लामा एकबाल की यौमे पदाइश के हवाले से शोग करें तो और भी महमाने में जोइन करने वाले आप देखते रहिए जागल हम